नमस्कार दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने बात की थी जो हमारा कॉनल सीरप और अस्थकॉन के एपसूल होता है उसके बारे में तो उसको मगाया धर मैंने और फिर इसको यूज किया और मैंने आपको बताया था कि इसका जो रिजेट होगा वह मैं आपके साथ जरूर सेयर करूंगा तो कई भाई लोग कमेंट भी आ रहे थे कि हमें जो रिजेट है वो उसको सो करो तो मैंने पहले उसको अच्छे से यूज किया था उसके बाद ही मैं आपको रिजेट उसका सो कर रहा हूं यह देखी कॉनल सीरप यह खाली हो चुगा है पूरा यूज कर लिया था लेकिन मैंने बताया था कि इसके यूज करने के बाद इसका क्या एफेक्ट होगा वो आपको बाद में सेर करूंगा तो उस वीडियो पर जो सब्सक्राइबर थे वो बहुत ही जादा कम थे मतलब देखने वाले अगर सो परसेंट थे तो एक परसेंट से मुश्किल से एक प अच्छी वीडियो बनाने के लिए तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही और धेट सारी वीडियो तो आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर यह वीडियो पसंद आ रहो तो वीडियो को लाइक कर दें चलिए अब बात करते हैं जो हमारा स्टकॉन कैप्सूल और जो खुनाल सीरप उसके रिजेंट ही तो यह देखिए इस सरी किसमें मैंने पूरा यह यूज करने का था तो मैंने यह पूरा यूज कर लिया है और कैप्सूल भी यूज कर लिए थे तो इसका जो एफेक्ट है वो मुझे कोई भी एफेक्ट मालिम इसका नहीं पड़ा था सिरफ है जैसे खांसी होने के बाद तो घ्ले में फयांसी के बाद खांसी होने के बाद फूरा हज वह जाता है परिसान ही होती है गले में तो जब इस सिरफ्कों थोड़ी दोर के लिए पीते हैं तो इसमें मिन्ट वाली होता है थोड़ा सा ihrem ए expenditure आहना होता है यूज कर थोड़ा बहुत तो फर्क होना चाहिए था पर उसका जरासा भी कोई एफेक्ट देखने के लिए नहीं मिला तो मैंने यूज़ किया था ये मेरा परसनल उपी में अगर आप फिर भी एक वार यूज़ करना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं लेकिन मुझे तो इसका कोई एफेक्ट देखने के लिए नहीं मिला जिसे इस समय मौसम चल रहा है तो इस समय काफी लोगों को बहुत साधी allergy है जिनको अलर्जी होती है तो मौसम चेंज होने पर उनको इलर्जी इसी time इस टाइम जादा होती है बरसद के मौसम में या फिर जब गर्मियों से सरजी आती है उस time December में इस November की time में और इस कॲड़े हिए उनकी लिए होता है लेकिन अगर चिसकें है और उसे बहुत ज्ड़ाइफ क्भी VT नीच सकते हैं और यह20 रूपए में ड़कन इसके इस पर 28 रुपए MRP है, इसका जो MRP है, वो 28 रुपए है, और आप देख सकते हैं, यह लेगो कॉप, तो इस टेबलेट का आप यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप तो कोई पहले से टेबलेट चल रही है, या फिर आप को किसी टेबलेट खाने से ऐलर्जी हो जाती है, तो जिनकी पंडरे साल से उपर है, वो एक टेबलेट सुबह साम इसको ले सकते हैं, लेकिन एक बार मैं और बता दूँ, किसी डॉक्टर की सला से ही इस टेबलेट को आप लें, बागी इसके साथ मैं क्या कर सकते हैं, यैसे किसी का एकदम से, मतलब ऐलर्जी से अटेक्स आता ह कभी कभी तो आप इसको इन्हेल कर सकते हैं बागी टेपलेट हाई चार-पांस दिन में आपको तुरंत ही रिलीफ देखने के लिए इससे मिल जाएगा बाकी जब आपके थोड़ा रिलीफ होना से फिर इसको आप बंद करते हैं इसको ना लें लेकिन जब अचानक से आपको जादा कभी सांस लेने में इसको बहुत दिक्कत होने लगती है तो इसको एक पंप एक बार में आप इसका ले सकते हैं तो इसका कोई वो एफेक्ट भी नहीं है यह नहीं कि इसकी आदत लग जाएगी बढ़ हाँ इसको जब मतलब फाल्तू में पंप जैसे थोड़ा बहु कि इससे ठीक हो जाएगी लेकिन हाँ इसका जैसे टाइम चलता एक प्रिएड जैसे अलर्जी का स्थमाज होती है उसका कि इतने तनों से इतने तक मतलब हपते यहां पंदर दिन या एक महीनी तक रहता है तो उस टाइम तक उस टाइम पीडिड तक आप यूज कर सकते हैं बाकि अपने आप वो जब मौसम अपना रूटीन में आ जाता है तो यह वीडियो थी अगर यह वीडियो आपको इंफर्मेटिव लगें तो वीडियो को लाइक करें और मैं एक वार आपको बता दूँ कि प्लीज अगर थोड़ा बहुत भी इंफर्मेटिव लगा हो पहले